हे गाइस, आज की वीडियो में हम कवर करेंगे पोयम The_Chimney_Sweeper, जिसे लिखा है WilliamBlake ने। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम WilliamBlake के बारे में जान लेते हैं। तो WilliamBlake जो थे वो एक बहुत ही रिमार्केबल पोएट थे रोमांटिक टाइम के, जो रोमांटिक पीरियड रहा है उसके। और he was born in London in November 1757। अब जो इनके जो वर्क है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस हुए थे और इन्होंने अपनी जो पोइट्रीज़ हैं वो दो पार्ट्स में पब्लिश करवाई थी, जिसका नाम था Song_Of_Innocence and Song of Experience. In 1789 WilliamBlake का जो ये वर्क था ये पब्लिश हुआ था The_Chimney_Sweeper Song_Of_Innocence के अंदर। और ये जो पोएम है ये लिखी गई है फर्स्ट पर्सन में, फर्स्ट पर्सन नैरेटिव में। और इसमें जो बोल रहा है जो बच्चा है वो एक Chimney Sweeper है, जो चिमनीज को साफ करते हैं वो बच्चा है। और यहाँ पर दिखाया गया है जो एविल थे, जो कि बहुत बुरी हालत थी चिमनी स्वीपर्स की उस टाइम पर, क्योंकि जो उस टाइम पे जब रोमांटिक टाइम था तो सडनली ऐसा हुआ कि एक नई क्लास उभर कर आई, बुर्जुआसी क्लास उभर कर आई, जिनके पास पैसा था, वेल्थ थी, इंडस्ट्री थी, वो बढ़-, बढ़ने लगी थी और ट्रेड बढ़ने लगा था। और इन सभी कामों के लिए छोटे बच्चों को रखा जाता था, क्योंकि जो चिमनी होती है उनका जो एरिया होता है इतना छोटा होता है कि उसमें कोई बड़ा इंसान जा नहीं सकता उसकी सफाई के लिए, तो छोटे-छोटे बच्चों को रखा जाता था। और कैसे कि वो जब उसमें जाते थे उनकी जो हालत होती थी कैसी ख़राब हो जाती थी, जो ब्लैक अंदर का एरिया है वो उनके लिए कॉफिन की तरह बन जाता। तो कैसे जो चिमनीज थी वो बच्चों की कॉफिन बन जाती हैं। और यहाँ पर जो बच्चे हैं ज़रूरी नहीं है वो ऑर्फिन है, अनाथ है, कुछ को उनके पेरेंट्स ने बेच दिया है, जो मास्टर हैं उनको बेच दिया है। और यहाँ पर कई बार ऐसा भी होता था कि जो बच्चे हैं वो इस अंधेरे में खो जाते थे और बाद में सिर्फ उनके स्केलेटन बाहर आते थे, क्योंकि बच्चे उसमें जलकर मर जाते थे। और कुछ को यहाँ पे प्रॉब्लम्स होती थी, जैसे कि कैंसर हो जाता था। इन सब चीज़ों के बारे में WilliamBlake दिखाना चाहते हैं अपनी इस पोएम में, ताकि लोग इस चीज़ को जान सके कि उसके कितने ज़्यादा हैजार्डियस इफेक्ट थे। तो स्टार्ट करते हैं लाइन टू लाइन से। When my mother died I was very young. वो बच्चा जो है, जो फर्स्ट पर्सन नैरेटिव है, जो छोटा बच्चा है, वो कहता है कि जब वो बहुत छोटा था, जब उसकी माँ मर गई, व्हेन माय मदर डाइड, जब वो मरी थी वो बहुत छोटा था। And my father sold me while yet my tongue could scarcely cry weep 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 weep. और अब वो कहता है कि जो उसके फादर हैं उन्होंने उसे बेच दिया, तब जब वो हार्डली इस चीज़ को बोल पाता था, स्वीप को। अब यहाँ पर जो बच्चा है वो इतना ज़्यादा छोटा है, मतलब कि उसकी या फोर फाइव की हो सकती है, कि वो स्वीप भी नहीं बोल पाता, जो उसकी स्पेल है, और वो उसे वीप वीप बोलता है। फोर्थ लाइन में वो कहता है so your chimneys I sweep and in the soot I sleep, कि अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर चिमनी साफ करता हूँ और सूट मतलब कि जो काला है, जो कालिक है वहाँ की, और उसी में वो सो जाता है।
फर्स्ट स्टैंजा में बहुत ही क्लियर लाइंस है कि यहाँ पर दिखाया गया है उसकी जो लाइफ है वो कैसी हो गई है। छोटे छोटे जो बच्चे हैं उन्हें, उन्हीं के पेरेंट्स जो हैं वो कुछ पैसों के लिए बेच दिया करते हैं, जो मास्टर हैं उनको, जो चिमनी मास्टर्स हैं उनको, और ये इनकी सैड टेल को दिखाता है। और जो बच्चा है वो बताता है कि उसकी माँ जब मरी थी उसके फादर ने उसे बेच दिया और वो इतना छोटा था कि वो स्विप भी नहीं बोल पाता था। तो यहाँ पर पैथेटिक सिग्निफिकेंस है कि जो ब्लेक है वो दिखाना चाहते हैं क्या क्या हुआ था। अब सेकंड स्टैंजा स्टार्ट होता है तो सेकंड स्टैंजा में वो बोलता है there is little Tom Darks who cried when his head that curled like a lamb's back was shaved so I said. कि जब वहाँ पर वो था तो उसने वहाँ पर एक एक और बच्चे का जिक्र किया है जो छोटा ही है और उसका नाम है टॉम डैकरी, जो कि रो रहा है क्योंकि जो उसका सर है उसे शेव किया जा रहा है बिल्कुल वैसे ही जैसे एक लिटिल लैम्प का किया जाता है ऊन के लिए, उसकी जो बैक होती है उसे शेव किया जाता है, वैसे ही वो बच्चा भी रो रहा है। और फिर वो क्या कहता है, सो I said, तो वो बच्चा उस दूसरे बच्चे को बोलता है hush Tom, never mind it, for when your head bare you know that the soot can not spoil your white hair. अब यहाँ पर देखिए कि आयरनी इतनी ज़्यादा है कि जो छोटा सा बच्चा है जो खुद अभी बेचा गया है वो दूसरे बच्चे को काम कर रहा है कि वो इस चीज़ को माइंड ना करे कि तुम्हारा जो हेड है उसे शेव किया जा रहा है, बल्कि ये तो अच्छी बात है क्योंकि जो कालिक है, जो चिमनी की कालिक है, वो तुम्हारे सफ़ेद बालों को काला नहीं कर पाएगी, उसे स्पॉइल नहीं कर पाएगी, इसलिए बेटर है कि तुम्हारे बालों को निकाल दिया जाए। अब जो थर्ड पैरा स्टार्ट होता है उसमें वो बोलता है and so he was quiet and that very night as Tom was sleeping he had such a sight. मतलब अब जो बच्चा था, जो नैरेटर था फर्स्ट पर्सन, उसने जब टॉम को समझाया कि वो ना रोए अपने बाल के कटने पर, तब अब जो टॉम है वो यहाँ पर शांत हो जाता है उस रात में, और उसी रात में उसे नींद आती है और वो देखता है एक सपना। उस सपने में क्या होता है, that thousand of sweeper Dick Joe Ned Jack वो all of them locked up in the coffin of black. वो देखता है हजारों बच्चों को जिनका नाम इसने यहाँ पर दिया हुआ है चार बच्चों का, कि जो डिक है, जो है, नेड और जैक, ये बहुत सारे बच्चों में ये भी बच्चे हैं और ये सारे कहाँ पर लॉक हैं, ये एक ब्लैक कॉफिन में लॉक हैं। तो यहाँ पर ब्लैक कॉफिन की बात हो रही है। ब्लैक कॉफिन यहाँ पर सिंबल है जो इनकी चिमनी थी, जो कि वहाँ की कालिक हुआ करती थी, और वो जो कालिक थी, वो जो चिमनी थी, वो इनके लिए कॉफिन की तरह बन गया था जो। तो यहाँ पर वो उस चीज़ को सिंबलाइज कर रहा है कि, कि जो उनकी डेड है, जो उनकी बॉडीज है, वो कॉफिन में पड़ी हुई है जो कि ब्लैक कलर के वुड से बना हुआ है। नेक्स्ट पैरा स्टार्ट होता है and by came an angel who had a bright key and he opened the coffin and set all them free. अब यहाँ पर बात होती है जो टॉम है वो जो विजन देख रहा था, वो जो ड्रीम देख रहा था, उसमें क्या होता है, एक एंजल आती है और वो एंजल आके क्या करती है, उसके पास एक ब्राइट की है जो बहुत ही ज़्यादा चमकीली है, चमकदार है। और वो क्या करती है, वो आती है वो एंजल और जितने भी कॉफिन्स बंद होते हैं वो सभी को अपनी शाइनिंग वाली की से खोल देती है। और जितनी भी बॉडीज़ थी उसके अंदर, जितने भी छोटे बच्चों बच्चे की जो बॉडीज़ थी वो सारी ही फ्री हो जाती हैं, वो इन सभी को फ्री कर देती है। और वो सभी जो कॉफिन से चले जाते हैं वो सब फ्री हो जाते हैं। यहाँ पर सिंबल की बात हुई है कि जो कॉफिन है वो बॉडी की तरीके से है, जो हमारा फिजिकल फिजिक हमारी होती है, जो हमारी बॉडी होती है, उससे जैसे हमारी सोल को अलग कर दिया जाए वैसे ही वो आके उस कॉफिन से उन बच्चों को अलग कर देती है। Then down a green plain leaping laughing they run and wash in the river and shine in the sun. अब वो बच्चे यहाँ से चले गए, हंस रहे हैं, खेल रहे हैं, उनकी हंसी दिखाई गई है और वो भागते हुए गए हैं एक हरे मैदान में, ग्रीन प्लेन ग्राउंड में। वहाँ पर जाकर वो खुद जो है वो जो काले हो रखे थे, जो चिमनी की कालिक की वजह से, वो जब रिवर में नहाते हैं और जो सन है, जो सन की शाइन है, वो उसमें अपने आप को सुखाते हैं। अब यहाँ पर इनोसेंस की बात हुई है कि जो बच्चे थे कैसे काले हो गए थे चिमनी की वजह से, या फिर जो उनका वर्क था, उनकी जो कंडीशन थी। आगे बात होती है, the naked and white all their bags left behind, they rise upon clouds and soared in the wind, and the angel told told Tom if he had be a good boy he had have God for his father and never want joy. अब यहाँ पर बात हुई है कि जिन बच्चों को फ्री किया गया है, क्योंकि अब वो वहाँ जा, नीचे जाके उन्होंने रिवर में नहा लिया है और सन के शाइन में वो सूख गए हैं, तो अब वो कैसे हो गए हैं, नेक्ड हैं, क्योंकि उनकी जो बॉडी थी, यहाँ पर बात हुई है बॉडी की, क्योंकि जो उनकी बॉडी है वो वहाँ पर पीछे छूट गई है और अब वो नेक्ड है, मतलब कि उनकी जो सोल है वो बची है और वो वाइट है और उनके पास अब कोई बैग नहीं है। अगर हम दो तरीके से बात करें, लिटरल मीनिंग की बात करें तो यहाँ पर बैग का मतलब होगा जो उनकी कालिक से भरे हुए कपड़े थे, लेकिन अगर हम इसकी मेटाफोरिकल बात करें तो यहाँ पर बॉडी की बात हो रही है, जो हमारी फिजिकल बॉडी होती है वो कहीं पीछे छूट गई है। जो बर्डन था लाइफ का, लाइफ का बैगों के साथ, सूट के साथ, वो टाइम जब डेथ होती है तभी वो सब खत्म हो गया है। जो Chimney Sweeper बॉयज़ हैं अब वो राइड कर रहे हैं क्लाउड्स के ऊपर, विंड के ऊपर खेल रहे हैं। और यहाँ पर जो क्लाउड है, फ्लोटिंग क्लाउड, ये एक इमेज है दी गई है मेटाफर के रूप में कि जो फ्रीडम है मटेरियल बाउंडेशन से, जो भी जो हमारी मटेरियल वर्ल्ड है हमारा, जो हमारी बॉडी है, इन सबसे उन्हें फ्रीडम मिल गई है। और जो एंजल है वो टॉम को बोलती है कि अगर वो एक अच्छा बच्चा बनेगा तो फिर जो गॉड है वो उसको उसके फादर के रूप में मिलेंगे और उसे कभी भी जो खुशियां हैं उसके लिए तरसना नहीं पड़ेगा और उसे कभी भी खुशियों की कमी नहीं होगी। अब लास्ट स्टैंजा है, उसमें वो बोलता है बच्चा, अब जो नैरेटर है वो बताता है, and so Tom awake and we rose in the dark and got with our bags and our brush to work. अब ये सारा जो विजन था, ये जो सारी ड्रीम थी वो अब ख़त्म हो गई। अब जो सुबह हुई तो टॉम है वो उठा टॉम के साथ हम सभी उठे, डार्क था क्योंकि चिमनी की बात हुई है। And got our with bags, उन्होंने अपने अपने बैग उठाए, अपना जो ब्रश होता है सफाई करने वाला उसे उठाया। Though that morning was cold, Tom was happy and warm. हालांकि यहाँ पे ठंड हो रही थी, मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा ठंड थी, लेकिन जो टॉम है उसने जो विजन देखा था, उसने जो ड्रीम देखी थी, उसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा खुश था और बहुत ही ज़्यादा वार्म फील कर रहा था, उसे गर्माहट महसूस हो रही थी। And all their duty they did not fear harm. तो यहाँ पर बात हुई है कि अगर वो अपनी सारी ड्यूटीज़ को फॉलो करेगा, जो पूरी पोइट्री थी उसके लास्ट में एक मोटिव निकल कर आया है कि अगर कोई अपनी ड्यूटीज़ जो है वो सही से करता है, उनके वर्क को सही से करता है, तो उसे कभी भी डरने की ज़रूरत नहीं होती है। और इसके साथ ही पोएम ख़त्म हो जाती है। अब हम बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें यूज़ हुई हैं। तो सबसे पहले इसके राइम है ए ए बी बी, जो कि हर एक स्टैंजा में फॉलो हो रही है। इसमें टोटल 24 लाइन्स हैं। और दूसरी बात ये कि इसमें कुछ मेटाफर यूज़ हुए हैं, जैसे कि क्लाउड, जो बच्चे हैं वो क्लाउड पर खेल रहे हैं और जो हवा है वहाँ पर वो उसमें सूख रहे हैं, या फिर जो भी चीज़ें इसमें बताई गई हैं वो सनलाइट में ड्राई हो रही हैं, ये सब मेटाफर है। क्लाउड मेटाफर है फ्रीडम का, जो मटेरियल बाउंड्री है हमारी बॉडी की, उससे जो फ्रीडम है उसका सिंबल है। और लास्ट में जो मोरल है वो, वो बताता है कि अगर आप अपनी ड्यूटीज़ को पूरा करते हैं तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हैजार्डियस कंडीशन दिखाई गई है जो कि Chimney Sweepers की थी वहाँ उस टाइम पर, और कैसे कैसे उनसे कैंसर भी होता था, लेकिन उस चीज़ को कंसिडर नहीं किया जा रहा था। और जो बच्चे थे उनके पेरेंट्स ही उन्हें बेच दिया करते थे कुछ पैसों के लिए। और ये नाइनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी की बहुत ही फेमस पोइट्री है। I really hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, and if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel. Thank you.